Hello and welcome to the chemistry class once again. आज हम पढ़ रहे हैं Structure of Glucose यानी Glucose की संरचना का पार्ट टू। इससे पहले हम Glucose की संरचना के बारे में एक और वीडियो देख चुके हैं। तो आइए देखें कि periodic acidic periodic acid oxidation periodic acid ऑक्सीकरण के द्वारा हम Glucose की संरचना को किस प्रकार से समझ सकते हैं। इससे पहले कि हम Glucose के का रिएक्शन या ऑक्सीडेशन पीरियोडिक एसिड से जानिए, हम देख लेते हैं कि पीरियोडिक ऑक्सीडेशन एसिड ऑक्सीडेशन जो होता है वो किस लिए महत्वपूर्ण है या उसकी इम्पोर्टेंस क्या है। देखिए, जब भी किसी निकटवर्ती कार्बन एटम पर अगर OH ग्रुप्स हों, जैसे कि यहाँ इस एग्जांपल में आप देख रहे हैं, तो पीरियोडिक एसिड ऑक्सीडेशन के द्वारा ये जो कार्बन कार्बन बंध है, जिनके उन वो कार्बन कार्बन बंध जिन कार्बन पर OH ग्रुप्स जुड़े हुए हों और वो आपस में एक दूसरे से भी जुड़े हुए हों, यानी निकटवर्ती कार्बन पर जब OH ग्रुप हों, ऐसे में उन कार्बन कार्बन बंध जो है वो टूट जाते हैं और पीरियोडिक एसिड ऑक्सीडेशन के द्वारा और ऑक्सीडाइज्ड कंपाउंड हमें प्राप्त होते हैं। अगर C H two O H है तो उससे हमें फॉर्मेल्डिहाइड प्राप्त होता है, लेकिन अगर एक से ज़्यादा जो सी ओ एच ग्रुप्स इस तरह से श्रृंखला में लगे हुए हों, यानी यहाँ पर हाइड्रोजन की जगह ये सीधे सीधे बंद कार्ब, कार्बन के साथ हो जिसके साथ ओ एच ग्रुप जुड़ा हुआ है, ऐसी स्थिति में फॉर्मिक एसिड ऑक्सीडेशन प्रोडक्ट मिलता है, क्योंकि जिन कार्बन पर ओ एच ग्रुप्स जुड़े हुए हैं वो आपस में अगर यहाँ पर हाइड्रोजन की जगह ओ एच और जुड़ा हुआ होता तो ये बॉन्ड भी टूट जाता, जैसे कि ये वाले बॉन्ड टूट गए हैं, ये वाला बॉन्ड टूट गया। तो निकटवर्ती कार्बन पर, एडजेसेंट कार्बन पर अगर ओ एच ग्रुप्स हैं तो वो पीरियोडिक एसिड ऑक्सीडेशन के द्वारा टूट भी जाते हैं और जो ओ एच फंक्शन है वो एसिड या एल्डिहाइड में परिवर्तित हो जाता है। इन बातों को देखकर देखिए, जब Glucose का पीरियोडिक एसिड ऑक्सीडेशन किया गया तो ये पाया गया कि पांच फॉर्मिक एसिड मॉलिक्यूल मिले हैं और एक फॉर्मेल्डिहाइड मिला है। कुल मिला के पांच कार्बन यहाँ पर और एक कार्बन यहाँ पर, छः कार्बन, यानी छहों के छह कार्बन पर या तो ओ एच ग्रुप हो या तो किसी पर formal C double bond O हो, ऐसी स्थिति है Glucose के अंदर मॉलिक्यूल में। तो पीरियोडिक एसिड ऑक्सीडेशन से इस तरह से फॉर्मिक एसिड पाँच और फॉर्मेल्डिहाइड का एक मॉलिक्यूल अगर मिलता है तो उससे हम क्या नतीजा, क्या कंक्लूजन या क्या इन्फरेंस निकाल सकते हैं? वो ये कि periodic acid oxidation produce products show that there are five adjacent OH groups on five adjacent carbon atoms and one CHO group is also present in glucose. ये ये प्रदर्शित करता है कि पाँच OH पाँच OH ग्रुप प्रेजेंट है ग्लूकोज के अंदर और एक C double bond O H यानी एक एल्डिहाइडिक ग्रुप प्रेजेंट है। सी एच ओ के तरह से भी आप लिख सकते हैं, एक एल्डिहाइडिक ग्रुप प्रेजेंट है और पाँच ओ एच ग्रुप प्रेजेंट हैं ग्लूकोज के अंदर। इसको हम किस प्रकार से प्रदर्शित कर सकते हैं, आइए देखते हैं। देखिए, पेराइडिक एसिड ऑक्सीडेशन को अगर आप किसी भी प्रोडक्ट के, किसी भी कंपाउंड के लिए यदि आप समझना चाहते हैं या, या आराम से उसको लिखना चाहते हैं बिना रटे हुए, तो फिर उसका एक शॉर्टकट तरीका है जो कि मैंने आपको अभी यहाँ स्क्रीन पे दिखाया है। किसी भी कार्बन जो कि निकटवर्ती कार्बन के साथ OH, जैसे जहाँ पर देखिए C O H, O H, O H, इस तरह से इतने सारे OH ग्रुप्स हैं और ये एल्डिहाइडिक ग्रुप है और एक और सिरे पे C H two O H है। तो एक सिरे में सी एच ओ, दूसरे सिरे में C H two O H और बीच के जितने भी कार्बन हैं उन पे O H, O H, O H है। तो इस तरह से अगर निकटवर्ती कार्बन एटम्स पर ओ एच ग्रुप्स हों एडजेसेंट कार्बन पर, तो पेराइडिक एसिड ऑक्सीडेशन के द्वारा ये सारे कार्बन कार्बन बंध टूट जाते हैं। जितने कार्बन कार्बन बंध टूट रहे हैं उतने ओ एच उस बंध के साथ लगाते हैं। देखिए कि ये कार्बन कार्बन बंध इस कार्बन के लिए टूट रहा है तो एक ही तरह से एक ही साइड से टूटा तो हमने एक ओ एच लगाया। इस, इस वाले कार्बन के लिए देखिए, इस कार्बन के लिए एक ये कार्बन कार्बन बॉन्ड टूटा, एक ये कार्बन कार्बन बॉन्ड टूटा, तो इस कार्बन के लिए दो बॉन्ड टूटे हैं कार्बन के, तो दो ओ एच हमने यहाँ पर लगाए हैं। ये देखिए दो ओ एच लगाए हैं। इसी प्रकार से इस आ, कार्बन के लिए सी एच ओ एच के लिए आप देख सकते हैं कि इधर से भी बॉन्ड टूट रहा है कार्बन, कार्बन यहाँ से भी एक कार्बन कार्बन बॉन्ड टूट रहा है। तो ऐसे में दो कार्बन कार्बन बॉन्ड टूट रहे हैं इस कार्बन के लिए, तो दो बार ओ एच, एक बार ऊपर वाले के साथ, ऊपर वाले बॉन्ड के साथ, एक बार नीचे वाले बॉन्ड के साथ लिखा है। इसी प्रकार से इस कार्बन के भी दो बॉन्ड्स कार्बन कार्बन बॉन्ड टूट रहे हैं, तो एक ऊपर वाले बॉन्ड ब्रेकिंग के साथ, एक नीचे वाले बॉन्ड ब्रेकिंग के साथ ओ एच लगा रहे हैं। इस प्रकार से जितने भी, जितने कार्बन के लिए जितने ओ एच ग्रुप, जितने, जितने भी कार्बन के लिए जितने कार्बन कार्बन, जिस जिस कार्बन के लिए जितने कार्बन कार्बन बंध टूट रहे हैं उतने ही ओ एच ग्रुप्स उस टूटने वाले बंध के पास हमने लिख लिए। जैसे कि ये सी एच ओ, ये वाला जो कार्बन है उसका एक कार्बन कार्बन बॉन्ड टूटा तो हमने इस टूटने वाले बंध के पास एक ओ एच लिखा। जैसे कि हमने इस कार्बन के, के दो कार्बन कार्बन बंध टूटे हैं पेराइडिक एसिड ऑक्सीडेशन के लिए, क्योंकि इसमें जो है ओ एच ग्रुप है निकटवर्ती कार्बन पर, इसीलिए जो है हमने दो ओ एच ग्रुप उन दोनों टूटने वाले बंधों के साथ साथ लिखे हैं। जब ये हमने पूरा ये सिस्टम हमने लिख लिया ओ एच ग्रुप्स, उसके बाद हमें वाटर मॉलिक्यूल्स निकालने होते हैं। तो यहाँ देखिए इसमें से वाटर मॉलिक्यूल यहाँ से तो कोई निकलेगा नहीं, इसलिए C H C O O H formic acid इसमें से बनेगा। उसके बाद आप इसका देखिए टू थ्री फोर फाइव सिक्स, यहाँ पाँच की जगह ये वाला लिखना नहीं चाहिए था, इसको आप इरेज कर दीजिएगा जब आप नोट्स बनाएं, ये गलती से लिख दिया गया है। आप देखिए ये जो कार्बन है इसमें एक एच ओ एच यानी वाटर मॉलिक्यूल हमने इसमें से निकाला। ये वाटर मॉलिक्यूल इसको तो काट दीजिएगा। ये वाटर मॉलिक्यूल निकालने के बाद आप देख सकते हैं कि H two O minus H two हमने लिख दिया, बचा क्या? बचा है सी एच ओ ओ एच, तो वो हमने प्रोडक्ट यहाँ लिख दिया। इसी प्रकार से इस वाले कार्बन के लिए देखिए इसके दो साइड में बॉन्ड टूटे हैं, दो ओ एच, हमने दो ओ एच यहाँ पर लिखे हुए हैं। जितने बॉन्ड कार्बन कार्बन टूटे हैं उतने दो, दो टूटे हैं, तो दो ओ एच हमने यहाँ लिखा है। और आप देख सकते हैं कि जितने ओ एच टू ओ बन सकते हैं इसमें से एक ही एच टू ओ बन सकता है, एक एच टू ओ मॉलिक्यूल यहाँ से निकल सकता है, निकाल दिया। और आप देख सकते हैं बचा क्या, बचा है सी एच ओ ओ एच यानी फॉर्मिक एसिड। इस प्रकार से करते करते सभी से ही इनसे formic acid, formic acid, formic acid, formic acid, इससे बनेगा फॉर्मिक एसिड, क्योंकि इसमें से वाटर मॉलिक्यूल नहीं निकलेगा, क्योंकि वाटर मॉलिक्यूल निकलने की और गुंजाइश है नहीं, इसको नहीं लिखिएगा, ये गलती से लिख लिया गया है। अच्छा, अब देखें कि ये जो लास्ट वाला है उसमें सी एच टू ओ एच जो ओ एच ग्रुप है उसमें क्या सिचुएशन है। इसमें भी क्योंकि एक बॉन्ड टूटा है तो हम एक ही ओ एच लगा सकते हैं, तो इसमें से वाटर हमने निकाला तो बचा क्या सी एच टू ओ यानी एच सी एच ओ। तो जो सी एच टू ओ एच है वो पराइडिक एसिड से देगा फॉर्मेल्डिहाइड का मॉलिक्यूल, और बाकी जितने भी यहाँ पर हैं कार्बन एटम्स जिनके साथ या तो कार्बोनाइल ग्रुप हो या ओ एच ग्रुप हो, वो सब के सब देंगे फॉर्मिक एसिड। एक बार फिर ये जो सी एच टू, ये जो वाटर मॉलिक्यूल है वो गलती से लिखा गया है, इसे आप अपने नोट्स में शामिल ना करें।
तो इस प्रकार से हम देख सकते हैं the structure of glucose can be written as follows on the basis of molecular formula and C H O and O H groups. हम जो हमें मालूम है कि जो ग्लूकोज उसमें छः कार्बन हैं, हमें ये मालूम है कि उसमें पाँच ओ एच ग्रुप हैं, हमें मालूम है कि उसमें एक एल्डिहाइडिक ग्रुप है। ये सारी चीज़ें हमने इससे पहले देख लिया है। हमें ये भी मालूम है ये पांचों ओ एच ग्रुप्स जो हैं वो अलग-अलग पांच अलग कार्बन एटम पे हैं। हमें ये मालूम है कि फॉर्मल जो एल्डिहाइडिक ग्रुप है वो एक सिरे पे हो सकता है, तो एक कार्बन सी एच ओ ग्रुप का यानी एल्डिहाइडिक ग्रुप ग्रुप का हुआ, बाकी जो पांच कार्बन है उन पर पांच ओ एच हैं, तो यही फार्मूला ग्लूकोज का हो सकता है, इसके अलावा कोई और फार्मूला नहीं हो सकता। इस फॉर्मूले को देखकर हम एक चीज़ और पता कर सकते हैं कि glucose has four asymmetric carbon atoms and four different chiral carbon atoms. तो यहाँ देखिए एक दो तीन चार, ये जो चार कार्बन एटम है ये एसिमेट्रिक कार्बन एटम है क्योंकि ये सैचुरेटेड हैं और साथ ही साथ इनमें चार अन्य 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 ग्रुप भिन्न भिन्न ग्रुप्स लगे हुए हैं, एक ओ एच, एक एच, एक सी एच ओ और चौथा ये। तो इस कार्बन के लिए चार ग्रुप्स अलग-अलग हो गए। इस वाले कार्बन को अगर हम देखें तो हम देखेंगे एक ओ एच, एक एच, एक C H O H C H O और तीसरा और ये चौथा ये वाला ग्रुप। ये और ये ग्रुप एक समान नहीं है, हाइड्रोजन और ओ एच ग्रुप एक समान नहीं है, तो चार अलग-अलग ग्रुप्स हुए। इसी प्रकार से इसके लिए भी हम कह सकते हैं कि एक ग्रुप ये, दूसरा ग्रुप ये, तीसरा हाइड्रोजन और चौथा ओ एच ग्रुप, तो चारों ग्रुप एक दूसरे से अलग-अलग हैं। इस प्रकार से ये भी, इसके भी चार ग्रुप्स अलग-अलग हैं, इस कार्बन एटम से जुड़े हुए हैं। तो इस प्रकार से हम देख सकते हैं कि ये चारों एसिमेट्रिक कार्बन है, चार असममितता के केंद्र ग्लूकोज मॉलिक्यूल के अंदर प्रेजेंट होते हैं। हमें मालूम है कि two to the power N यानी एन है जो कायरल कार्बन की संख्या, तो two to the power N की जगह हमने यहाँ चार कायरल कार्बन है, चार एसिमेट्रिक केंद्र हैं, तो two to the power four अगर हमने लिख लिया तो फिर सोलह उसका रिजल्ट आएगा। तो सिक्सटीन ऑप्टिकल आइसोमर जो है ग्लूकोज के बन सकते हैं। और क्योंकि ये सारे कायरल कार्बन एक दूसरे से डिफरेंट हैं तो इससे ये नतीजा हमें मिलता है कि आठ तो डी आइसोमर होंगे और आठ एल आइसोमर्स होंगे ग्लूकोज के। और ग्लूकोज में जैसे कि फॉर्मूले से हमें पता पड़ता है इसमें चार भिन्न भिन्न एसिमेट्रिक कार्बन है, यानी चार डिफरेंट कायरल कार्बन इसके अंदर प्रेजेंट हैं। इस प्रकार से जो है हमें हम ग्लूकोज के स्ट्रक्चर को किलियानी सिंथेसिस के द्वारा प्राप्त कर सकते हैं। सबसे पहले बेयर ने 1870 में ग्लूकोज का डी ग्लूकोज का की जो संरचना है वो दी थी और वो दी थी उन्होंने किलियानी सिंथेसिस की सहायता से। किस प्रकार से दी थी आप देखते हैं। देखिए डी ग्लिसराल्डिहाइड से इसको शुरू किया था सिंथेसिस को, किलियानी सिंथेसिस में आपको मालूम है, इससे पहले वीडियो में हम किलियानी सिंथेसिस भी पढ़ चुके हैं। किलियानी सिंथेसिस में एक एक करके कार्बन जुड़ता जाता है और जो ये सी डबल बॉन्ड ओ है वो उसकी जगह एक सी एच ओ एच में वो कन्वर्ट हो जाएगा और एक सी एच ओ ग्रुप ऊपर से जुड़ जाता है। तो आप देख सकते हैं कि ये डी ग्लिसराल्डिहाइड में केवल एक कायरल कार्बन है, लेकिन कुल इसके अंदर एक, दो और तीन कार्बन एटम डी ग्लिसराल्डिहाइड में उपस्थित हैं। This is first carbon atom C double bond O, second C H O H, third C H two O H, तीन कार्बन है। उसमें जो सेंट्रल कार्बन है वो सैचुरेटेड कार्बन इसमें और इसके अंदर जो चारों ग्रुप्स अलग अलग हैं, H O H, C H O और सी एच टू ओ एच, चार अलग अलग ग्रुप्स हैं। किलियानी सिंथेसिस किया गया तो आप देख सकते हैं कि एक कायरल कार्बन की जगह दो कायरल कार्बन आ गए, एक कार्बन ऐड हुआ है इसके अंदर, और ये जो O H H O H add हुआ है ये इस साइड अगर ऐड हो, जिस साइड में पहले से डी ग्लिसराल्डिहाइड में ओ एच उपस्थित है तो वो डी इरिथ्रोज कहा जाएगा। अगर ये ओ एच और ये एच इनके पोजीशन आपस में अदला बदली एक्सचेंज होते हैं तो वो डी थ्रीओज होता, तो डी थ्रीओज को छोड़ दिया गया और डी इरिथ्रोज से सेकेंड किलियानी सिंथेसिस किया गया। तो किलियानी सिंथेसिस सेकंड करते ही तीन कायरल कार्बन बन जाते हैं और हम देख सकते हैं कि इसमें जो डी एराबिनोज बनेगा और डी राइबोज बनेगा। डी राइबोज में ओ एच और एच की पोजीशन एक्सचेंज होगी, उसको हमने छोड़ दिया, और डी एराबिनोज जिसमें कि जो कि डी रिथ्रोज से प्राप्त हुआ उसमें एच उस साइड में है जहाँ की इन दोनों में ओ एच है, उस स्ट्रक्चर को लिया गया, उससे फिर दोबारा किलियानी सिंथेसिस किया गया। किलियानी सिंथेसिस इस बार करने से अब जो कार्बन एटम कायरल हैं उनकी संख्या हो गई चार, यहाँ थी तीन, यहाँ थी दो और यहाँ थी एक। मैं इसको एक बार और लिख देती हूँ, यहाँ एक कायरल सेंटर है, यहाँ दो कायरल सेंटर हैं, यहाँ तीन कायरल सेंटर हैं और यहाँ पर चार कायरल कार्बन हैं। तो आप देख सकते हैं कि चार कायरल कार्बन वाला जो ये कंपाउंड है, एक तो ग्लूकोज डी ग्लूकोज मिला और दूसरा डी मैनोज, और दोनों का जो ये जो सेकंड कार्बन है यानी कार्बोनाइल कार्बन से जुड़ता हुआ जो सेकंड कार्बन है, पहला कार्बन जो पहला कार्बन जो कि एक जो कि कायरल है यानी एसिमेट्रिक है, और श्रृंखला में दूसरा अगर होता है यानी कार्बोनाइल ग्रुप से जुड़ता हुआ जो पहला कार्बन है वो उस कार्बन वो इस उस एसिमेट्रिक कार्बन में अगर ओ एच अगर राइट में है तो वो डी ग्लूकोज है। अगर ये इन दोनों के पोजीशंस एच और ओ एच के इस वाले सेकंड कार्बन के लिए अगर चेंज हो जाते हैं तो वो डी मैनोज होगा। तो इस प्रकार से ये जो संरचना है किलियानी सिंथेसिस के सहायता से लिखी जा सकती है, क्योंकि हर बार एच और ओ एच इस फॉर्मूले में हम लिखते चले जा सकते हैं और हम डी ग्लूकोज के बाद डी रिथ्रोज डी रिथ्रोज से हमने डी अराबिनोज प्राप्त किया जहाँ पर एच ओ एच की साइड में है और फिर लास्ट में हमने किलियानी सिंथेसिस के द्वारा डी ग्लूकोज प्राप्त किया। इसी से सीक्वेंस के द्वारा और इसी तरह से फार्मूले को, क्योंकि हम जो है ये नोन स्ट्रक्चर है, इसकी संरचना हम जानते हैं और किलियानी सिंथेसिस के द्वारा एच और ओ एच कहाँ लग रहा है और उस कंपाउंड का क्या नाम है वो जानते हैं हम। तो इस तरह से जो जिन संरचनाओं को हम जानते हैं, जिनके स्ट्रक्चर हमारे नोन स्ट्रक्चर्स हैं, उनके द्वारा हम डी ग्लूकोज की संरचना के बारे में हम श्योर हो सकते हैं। तो on the basis of Kiliani synthesis the structure of D glucose may be written as like this. तो किलियानी सिंथेसिस के द्वारा डी ग्लूकोज की संरचना हम इस प्रकार से लिख सकते हैं और यही संरचना बियर ने 1870 में दी थी। तो मुझे उम्मीद है आज जो हमने इंफॉर्मेशन पढ़ी है डी ग्लूकोज के बारे में, इसके स्ट्रक्चर के बारे में आपको समझ में आई होगी। नेक्स्ट जो वीडियो है उसमें हम रिंग Structure of glucose के बारे में पढ़ेंगे। उम्मीद है आपको आज की जानकारी समझ में आई होगी। Thank you for being with me.